मिशल स्टार्क के सामने पस्थ हुए विराट जिहां मिशल स्टार्क वसज विराट कोहली की बातें ये सिरीज शुरू होने से पहले ही चल रही है वहीं पूने टेस्ट के दूसरे दिन दी शुरुवात से ही विराट कोहली और मिशल स्टाक के बीच संघर्ष की चाचा रही और सिरीज के पहले ही मुकाबले में स्टाक ने बाजी मार ली विराट ने महस दो गेंदो के भीतर जीरो पर पैविलियन की रह पकड़ ली विराट कोहली इंटर नेशनल क्रिकेट में 104 पारियों के बाद शून्य पर आउट हुए है इससे पहले 2014 में कार्डिक बंडे में वो जीरो पर लोटे थे वहीं टेस्ट में साल 2014 में हैं मैंचेस्टर में वो जीरो पर लोटे थे टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली और मिशेल स्टाइक के प्रदर्शन पर नज़र डाले तो विराट कोहली चार सिरीज से दोहरे शतक ठोक रहे हैं मिशेल स्टाइक ने इशियाई धर्ती पर पिछले तीन मैचों में श्रिलंका के खिलाफ खेलते हुए 24 विकेट चटकाए हैं और शानदार फॉम में चल रहे हैं पिछली दो सिरीज की बात करें तो उन्होंने दक्षिन अफ्रिका के खिलाफ तीन टेस्टों में 14 और पाकिस्तान के खिलाफ तीन टेस्टों में भी 14 विकेट चटके मतलब कि वो भारते परिस्तितियों से वाकिफ हैं और उन्हें यहां के इन बाज़ी करना आता है यानि टीम इंडिया के लिए मिसेल स्टार्क एक बड़ी चुनौती बनने वाले हैं